Hello chess lovers, if you want to have some chess coaching, then please contact Star Chess Academy. Our contact number is 8770-329-632. So let's start. आज हम सीखेंगे chess board को कैसे setup करते हैं, chess board के pieces को कैसे जमाते हैं, और सही तरीका क्या होता है. दीखें, यहाँ पर already chess के pieces जमें हुए हैं. अब हम सीखेंगे कि सही तरीका क्या होता है, कैसे हमको pieces को जमाने होते हैं. तो सबसे पहले check करेंगे कि right hand side पर white square आ रहा है, बिलकुल आ रहा है, means setup तो सही है यह. अब black के right hand side opposite आएगा, इस side आएगा, तो उसके right hand पर भी white square आ रहा है, तो यह भी ठीक है. ठीक है, अब सबसे पहले हम देखेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, जहां पर 1 लिखा है, उथर white के बड़े pieces जमेंगे, और second rank पर fonts जमेंगे, ठीक है, file क्या होती है, rank क्या होती है, सारी चीज़े में आपको बता दिये already, अगर आपको नहीं पता है, तो वीडियो में देख लेना, तो first rank पर सबसे पहले white के pieces जमाएंगे, सबसे पहले right से start करेंगे, रुक, ठीक है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, कैसा उसका order होगा, तो यह हो गया रुक, सिर्फ पर short form यूज़ करूँगा, मैं, अर्क, capital R, उसके बाद knight, रुक के पास में knight, उसके पास में bishop, भी, पिर king, अब ध्यान रखने वाली बात यह है, कि white की queen हमेशा white square पर, सफेर square पर होगी, white queen on a white square, हमेशा ध्यान रखे, white की queen हमेशा white square पर होना चाहिए, यह होगा, queen, उसके पास में bishop, उसके पास में knight, एंड रुक, ठीक है, यह setup होता है, यह आप याद कर दीजिए, यह white के लिए और black के लिए same है, कैसे same है, फिर से हमको बताता हूँ, दीखिए, यहाँ पर white का जो रुक है, उसके just सामने black का रुक है, ओके, knight के सामने knight, bishop के सामने bishop, king के सामने king, white के queen, white square पर black की queen, black square पर bishop, knight, रुक, हर piece एक दूसरे के सामने, ठीक है, अब second rank पर white की सारी pawns जमा दो आप, पैदल, ठीक है, उसके बाद आप black के महुरे देखते हैं, जैसे कि first और second rank पर white के pieces जमे है, 8th rank पर black के pieces, 7th rank पर भी black की pieces जमे हो गए है, अब आप देखिए, right hand पर white sphere आ रहा है, बिल्कुल सही setup किया हुआ है, क्या रहेगा, वहीं पूरा setup जो अभी हमने लिखा था, वही setup फिर से लिखेंगे हैं, रुक, उसके बाद knight, bishop, queen, I hope कि आपको बोर्ट शो हो रहा होगा, then king, then bishop, knight and rook यह होगा, एट्थ रैंक पर और सेवंध पर pawns की मतलब pawns, ठीक है, सेवंध रैंक पर black की pawns, उसी तरह स्थे फर्स्ट रैंक पर white के पीसे, second rank पर white की pawns, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, कि board को setup कैसे किया जाता है, ठीक है, तो इस वीडियो में हमने सीखा कि chess mode को सही setup कैसे करते हैं, और white की queen white पर होगी और black की queen white black पर होगी, I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, keep enjoying, keep watching, star chess academy, bye bye.